इस गाड़ी के अंदर ना मिलता है automatic AC, ना मिलता है wireless charging का support, ना ही कोई ambient lighting है और ना ही है 10 inches वाला infotainment screen, ना ही इसके अंदर आती है headlamps, projector में और ना ही इसके rear पे कोई wiper है, लेकिन इसके अंदर ऐसा खास feature मिल जाता है, जिसके पीछे आज का youth जो है, वो बहुत ज्यादा crazy है, और वो है इसका sunroof, sunroof के जो control से वो यहाँ पे दिये गए है, और जो sunroof है वो उसके placement यहाँ पे है, अभी आप लोग सोच रहे होंगे कि यह वाला जो sunroof है, वो aftermarket तो नहीं, तो बिलकुल भी नहीं aftermarket है, यह company fitted sunroof है, और जो detail है इस गाड़ी की वो होने वाली है, so stay tuned, वीडियो को skip मत करना, पूरी detail onra से बताने वाला हूँ आपको, सबसे पहले मैं दिखा देता हूँ, यह है Hyundai की I20 N-Line, यह normal N-Line नहीं है, तो N-Line की सबसे पहले मैं आपको badging दिखा देता हूँ, एक तो badging इसकी यहाँ पर मिल जाती है, दूसरी badging इसकी यहाँ पर मिल ज जाती है N-Line की badging, अंदर की बाद में करेंगे एक जो badging है, वो दोनों साइड यहाँ पर मिल जाती है, अलग से एक और इसकी badging यहाँ पर मिल जाती है, इसके फ्रंट वाले bumper पर, इसके अलावाद दोनों साइड सेम है, यहाँ पर भी, गेट के अंदर भी, आगे वाले औ और पीछे वाले, सेम चीज मिलती है, N-Line की badging, ओनर हमारे साथ में है, करन कपूर सर, तो कैसे हैं सर आप, बढ़िया, बढ़िया, तो करन कपूर जैसे जानते हैं, उनका experience इस गाड़ी का कैसा रहा, और यह कप परचेस की ती, कितने की गाड़ी on-road पढ़ी ती, मेरट के यह वाला जो variant है, वो N-Line है, और इसकी N-Line की badging है, वो steering पे भी दी हुई है, और इसके headrest में भी दी हुई है, seat में भी दी हुई है, तो हर जग आपको इसमें feel होगा, कि आप N-Line में ही बैठे हैं, और यह वाले जो आप red वाले जो portion देख रहे हैं, इसके brakes पे भी red calipers दिये हुए हैं, वो सब चीजे N-Line की वज़े से, तो basically यह जो red वाले section है, यह denote कर रहे हैं इसकी performance को, क्योंकि polo के जाने के बाद में सभी की एक requirement थी, कि एक performance वाली जो hatchback होती है, वो market से जा चुकी है, लेकिन इस गाड़ी को चलाने के बाद में आपको कहीं से कहीं तक feel नहीं होगा कि performance hatchback से जा चुकी है, यह काड़ी, नॉर्मल काड़ी के मुकाबले extra power generate करती है, और इसका engine 1.0 liter, turbo GDI engine है इसका petrol, और यह 118 PHP की power, और 172 newton meter का talk generate करता है, जब कि जो normal i20 आती है, तो उसके engine में power होती है, 82 PHP की और 115 newton meter का talk generate करता है, यह वाला N-line variant है, यह IMT और DCT कि दोनों में आता है, यह manual के साथ नहीं आता है, तो इसको एक बाद drive करते हैं, और इसकी performance भी चेक कर लेते हैं, साथ ही Karan भाई से उनका experience भी जाने है, और जो काड़ी की आवाज है, वो बड़ी ही प्यारी है, क्योंकि यह काड़ी आती है dual silencer के साथ में, और अभी gate को cross कर करन भाई से कहा कहा पर trip की आपने, भाई मैं तो नहीं नहीं ताल गया हूँ, दिल नहीं तो बनाने घुड़गाउं तो ऐसी है, कुछ कहने के अदमी, गूमी तो बहुत है गारी है, और चुछ स्टेरिंग रिस्पॉंस है काफी ज़्यादा प्यारा है, जो लेदर रेब ह काफी ज़्यादा अच्छा फील कर रही है, अच्छा आपको एक और चीज बता हूँ इस गाड़ी की, अगर नॉर्मल कोई गाड़ी होती है, बहुत लोग कहते हैं कि इस गाड़ी का सैलेंसर फटा वाए, अच्छा उनको एक चीज और बताना चाहुआ है, वीवर्स को अगर वो नॉर्मल खड़ी रहेगे तो आपको वो स्पोर्ट्स वाली आवाज देगी, तो भाई इसमें संरूफ है, इसमें बागे सा फीचर नहीं है, तो आपका एक मन नहीं हुआ कि इसके टॉप मॉडल पर जाते हैं क्योंकि आपको ओन रोड कि इतने की पढ़ीती है, 11,84,000 और बार लाग के आसपास करीब इसका जो नॉर्मल है, बिना एं-लाइन की, वो इसका बार लाग के आसपास अजाता है, तो आपका कही नहीं मन नहीं हुआ कि इसकी टॉप मॉडल पर चलते हो, उसमें आपको अपको अबिन लाइटिंग और यहां पे डिस्प्ले एक परमीश फर्वा की लाइन है, फीचर देखके काड़नी लेन दे, इंजन तगड़े चक्की दे, यह बड़ी अच्छी वादी, तो मेरे को फीचर वगर से घंटा फरग नी बढ़ता है, तो मेरे इसमें कुछ भी दे दो, मेरी गाड़ी है कि पैर रखू, बराबर में BMW ह परारी हो, साथ में टक कर देदे, क्या हुआ आपको एक और चीज़ बता हूँ, मेरे साइड में BMW चली होती है, इस गाड़ी पर मुझे एतना गॉंपिटेंस है, कि अगर पैर रग दिया, और दूसरे गेर पर तीसरे गेर पर डालती, तो यह बतता मुजी कर देगी, अच् जो लेफ्ट वाला पैरास में काफी ज्यादा आराम है, तो करन भाई, अपने मैनुल ट्राइब किये कभी, मैनुल मेरे पिछली थी, राइन इटन थी मेर पर, अच्छिस से बहला अप्रें इटन चाहाँ, तो वो क्यो सेल की, वो मेरे को आप जाताना कि थोड़ा अप्ग् करने के बाद में आपने हैच्बेक में ही क्यो अप्ग्रेड किया, हैच्बेक का एक अला की रुथभाए वो चीज में, मतलब आप रोके ने सकते तो गाड़ी को, मतलब आपको ऐसी गाड़ी चीए थी, जो सड़क पे चले और रुके ना, हाँ, तकर देने ज़सी जगह से चास, साथ क्रॉस और ये, एटी क्रॉस हो चुकी है, वावर तो है, वावर तो बहुत जबरदस थे इस गाड़ी के अंदर, नो डाउट, अच्छे इसकंटर ब्रेकिंग सिस्टम कैसा दिया गया है, ब्रेकिंग सिस्टम बहुत क्लासी है, इसमा एथिंग दोनो साइड आगे पीछे दोनों डिस्क है, इसका 16 इंची के टायर है, 16 इंची के और इसके अलोई भी जो है, वो ड़े हैं उससे, आपके जो नॉर्मल मॉडल्स हैं, आई 20 के, उनसे बड़े हैं, उनसे बड़े हैं, वो ब्लेड टाइप दे ज़ते हैं, वो कर्ब थोड़े जारा है, अगर लेकिन आप जब इसके अलोई देखोगे ना, तो आपको ऐसे लिए, यार, चलती भी लग रही है गाड़ी यार, गज़ा भी लगती है, बिल्कुल, राइट, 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 और इम्ट का एक और फाइदा है, अपना एक पर आराम से बैठो, उपर करके बैठो, बैठो कुछ भी क्रूस पर लगा दो हाइवे पर गाड़ी बस इतनी स्टेबिलिटी इतनी बढ़िया है इसकी कुछ कहने के अतनी, तो भाई आपने क्रूस की बात करी, इसके माइलेज की बात और गल्ले थे, इसमें आपको माइलेज के इतने का मिल रहा है, भाई, माइले मेरे को 17-18 का अराम से देरी, बहुत प्यार से, तो इसमें आपको कभी कोई प्रॉब्लम आई हो जिसकी वज़ा से आपको ऐसा लगाओ कि यार गाड़ी लेकर गल्ती कर दी, या फिर हुंड़ी की तरफ से आपको कोई शिगायत रही हो कभी भी, मैं आपको एक चीज आप दो नहीं लेलोगे, दो नहीं नहीं लेकिन यह तो ऐसी है, जो चाहिए सो चाहिए ना, इक्जाक्ली, आपको पावर चाहिए, पावर गाड़ी के अदर पूरी मिल रही है, बिल्कुल, राइट, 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 यह बड़ी अच्छी चीज है कि जो 100% satisfaction है वो हर य गाड़ी डिलीवर कर रही है कंपनी, तो यूजर को उस चीज से पूरा-पूरा satisfaction मिल रहा है, जब आपने गाड़ी पचेस की उस ताइम पे डीजल में अवेलबल थी, अल्दो यह गाड़ी अभी 2023 में डीजल में डिसकंटीनी हो चुकी है, सिर्फ पेट्रोल में बची हु जब इतने गाड़ी है, तो मैं यही चीज है होगा कि मैं डर्षानल फटो चलाओ उस तो जो उस्कों है, कि मैं डर्षानल हो जब पाट्रोल पर को चीज हो कहा बाट ज़र लगाAY कि इतना कम माईलेज कैसे देरीग है क्यों क्यों कि वेड़ी डीजल बाल उची ति ती फर तो बहुत ज़्यादा कम हो जाता है अच्छी मेरे यह परसनली पापा की चोईस थी अच्छी आप ले ली तो फिर आप पैट रोल करें सोचना भाई का मैं आपको बता जेता हूं कि भाई मुंबाई से हैं एक्छी वह हैं मेरट से ही लेकिन मुंबाई में एक्टिंग और इं इनका जो इंस्टाग्राम प्रोफाइल है वह भी आपके स्क्रीन पे शो रही है आप फॉलो कर सकते है अगर यहां पर हम लोग इसका अगर लैंबो लिख वाद है यहां पर लेंग तो यह कही ना कहीं वह हमें फील देगा बैट तो अगर मैं जैसे स्टोरी पे बना हुआ ह अगर दोसरा है यह सारी रेड लाइन की बैजिंग वह मिरको बड़ी अच्छे लगी जो यह सीट में रेड लाइन सा रखी है दोनों साइड है पीछे वाली सीट में भी है और यह रेड जो पूरा कनेक्टिंग है यह बहुत ही प्यारा लुक दे रही है साथ ही इसके स्टे अगर नोब है उस पे भी यह एंकी बैजिंग है और रेड लाइन लगी हुई है क्योंकि यह हमेशा आपको याद दिलाएगी कि आप एक स्पोर्स कार में बैठे हैं नॉर्मल कार में बिल्कुल भी नहीं कितने स्पीकर साते हैं कितने टुटर आते हैं इसके अंदर इसमें आगे तो है नीचे गेट में तो है यहापके टुटर दे तो चार स्पीकर और दो टुटर दे बिल्कुल वर्सके जो साउंड है उससा पूरी तरह सेटिस्टाइन तो मतला कभी भी यह चीज नी हुई कि मेरेको अप्ग्रेड करना चाहिए जो है वो बेस्त मैने आपको बत तो मैं आज तक जो है कभी भी मैंने अपने गाड़ी में छेड़शाड करे ही नहीं है ना मैंने अम्बेंट लगवाई है ना मैंने कुछ आगे मोडिफिकेशन करवा रखी है जैसी मिली है वैसी अभी रखी है एक साल पहले से दूसरी चीज यह भी होती है कि जब आप अब करवाते हैं तो कंपनी वारंटी आपकी खतम कर देती है आप से पूछ आप यह गाड़ी कितने रिकमेंड करते हैं यूजर को हमारे वीवर्स को कि वह आईटवन्टी नमल छोड़के पर पर्फॉरमेंस के लिए आईटवन्स के लिए पर आप जा गए इस चीज में त अगर आप लोग पर्फॉरमेंस के बेस अगर आप लोग को मैलेज से प्यार है तो भाई बिल्कुल इसकी तरफ मत देखना आप लोग जाओ नॉर्मल गाड़ी की तरफ क्योंकि यह गाड़ी आपको मैलेज बिल्कुल भी नहीं देने वाल लिया आपका पेट्रोल के साथ स बता रहा था आप मेले ना सबसे पहले एक्साइटमेंट चेक करना कि मैं कितना खुश हूं और मैं आपको रिकमेंड करूंगा जाओ तो एनलाइन पर जाओ उससे नीचे जाना भी मत यह एक्साइटमेंट शो करती है इनसान की कि वह कितना ज्यादा सैटिस्फाइड है आज अपना कीमति समय में देने के लिए पूरी गाडी की टीटेल समय बताने के लिए एक बार अपना एक्सपिरेंस शेयर करने के लिए हमारी यूजर्स के साथ हमारी व्यूर्स के साथ आगे आप लोगों के लिए नए-एगाडियों का ओनर्शी प्रिवीव लाते Thank you so much for watching. Keep sharing, keep loving. Like करो, Share करो, Subscribe करो.